दोस्तों नमस्कार, मैं हूं Dr.CB Singh और आज हाजिर हूं आपके कुछ सवालों के जवाब लेकर। दोस्तों बहुत दिन हो गए थे, एक्चुअली मैं इस प्रकार का वीडियो नहीं बना पाया था कि आपके सवालों के जवाब दे सकूं, क्योंकि टाइम बहुत कम था, इन्फॉर्मेशन बहुत ज़्यादा है। तो चलिए जल्दी जल्दी से आपके कुछ सवाल लेते हैं। मेरी एक ही रिक्वेस्ट है, इन सवालों में बहुत सारी चीज़ें छुपी हुई हैं, तो इस वीडियो को आखिरी तक देखना, क्योंकि आखिरी का जो सवाल है बहुत इंटरेस्टिंग है, सभी के काम का है। तो पहला सवाल मैं लेता हूँ, वो हैं संदीप पाटिल जी। और संदीप पाटिल साहब ने पूछा है, सर रूमन माइक्रोफ्लोरा या बैक्टीरियाज को कैसे बढ़ाएं, प्लीज़ बताएं। बहुत अच्छा क्वेश्चन आपने पूछा है। ये रूमिनेंट्स जो जुगाली करने वाले जो पशु होते हैं, इनको हम रूमिनेंट्स बोलते हैं। इनके अंदर एक स्पेशल कैपेसिटी होती है, इनके पास जो बड़ा पेट होता है जिसको हम रूमेन बोलते हैं, उसके अंदर बहुत सारे माइक्रोफ्लोरा या सूक्ष्म जीव होते हैं जो इनडायरेक्टली उसको जो जो कुछ भी हम खाना देते हैं उस पशु को, हरा चारा, सूखा चारा, पशु आहार, उसको पचाने में उसकी मदद करते हैं। मतलब जितने वो स्वस्थ रहेंगे जो सूक्ष्म जीव हैं या माइक्रोफ्लोरा है, वो उतना ही इफ़िशियंसी से उस आहार को पचा सकेगा, उतनी अच्छे से उसको अपने शरीर के लिए उपयोग कर सकेगा और ज़्यादा से ज़्यादा दूध का उत्पादन देगा। तो अगर आपको फीड इफिशियंसी बढ़ानी है, मतलब फीड कन्वर्सन रेशो अगर बढ़ाना है, तो आपको रूमेन को हेल्दी रखना होगा। रूमेन मतलब उसके अंदर जो माइक्रोफ्लोरा है उसको हेल्दी रखना होगा। तो सबसे पहले तो वहाँ का जो माहौल है, जो इन्वायरमेंट है, जिसमें वो सुरक्षित महसूस करते हैं सूक्ष्म जीव या माइक्रोफ्लोरा, उसको करेक्ट करना होगा। तो सबसे पहले जो एक फैक्टर है वहाँ का पीएच, जो पीएच होता है मतलब अम्लता और क्षारता, वो अगर ज़्यादा कम होती है तो माइक्रोफ्लोरा एकदम से वहाँ पे उसको नुकसान पहुँचता है। तो सबसे पहले उसको सेट करने के लिए, और जनरली मैंने देखा है कि पीएच कम होने की संभावना ज़्यादा रहती है दुधारू पशुओं में, जो ज़्यादा दूध देने वाली नस्ल होती है उनमें, क्योंकि हम कंसंट्रेट राशन, अनाज या, या खली या दलिया, इस सब का उपयोग ज़्यादा करते हैं, इसके कारण वहाँ संभावना रहती है कि पीएच कम हो जाए। तो उसके लिए आप बफर उपयोग करिए। बफर मतलब मैं जनरली बोलता हूँ घरों में जिस प्रकार से मीठा सोडा उपलब्ध होता है उसको भी हम बफर के रूप में उपयोग करते हैं, उससे उसका सलाइवेशन बढ़ेगा, जुगाली बढ़ेगी, तो वहाँ का पीएच सेट होगा। और दूसरा, उनकी पॉपुलेशन बढ़ाने के लिए, माइक्रोफ्लोरा की पॉपुलेशन बढ़ाने के लिए आप ईस्ट का उपयोग कर सकते हैं। ईस्ट आराम से मार्केट में कई सारे ब्रांड का उपलब्ध होता है, आप वहाँ देखिए। जनरली 10 से 15 ग्राम प्रति एनिमल प्रति डे हम उपयोग करते हैं। तो ये दो चीज़ें उपयोग करिए। उसके बाद दूसरा जो प्रश्न है वो दीपांकर पाठक जी, इन्होंने बोला है, सर ऐसी जानकारी बहुत ज़रूरी है dairy farmers के लिए, कोई नहीं देता यूट्यूब पर।
आ, दीपांकर जी, एक्चुअली आपने आ, ये बहुत अच्छी बात कही है। मैं भी देखता हूँ यूट्यूब पे बहुत सारे वीडियोस मिसगाइड करते हैं फार्मर्स को, और कई तो वो एक्चुअली एलिजिबल है नहीं, उनके पास कोई एक्सपीरियंस नहीं है, कोई डिग्री नहीं है, कोई साइंटिफिक बेस नहीं होता, इस प्रकार के वो नुस्खे या तरीके बताते हैं तो मुझे भी तकलीफ़ होती है। इसीलिए मैं शायद आप लोगों के लिए यहाँ पर आता हूँ और आप लोगों को बताने की कोशिश करता हूँ कि सही, सटीक और साइंटिफिक बेस पे आधारित इन्फॉर्मेशन आप लोगों तक पहुँचे ताकि आपका नुकसान ना हो और एनिमल से ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा आप लोग ले सकें। धन्यवाद आपका, आपने हमारे काम को अप्रिशिएट किया है। उसके बाद जो तीसरा जो प्रश्न मैं ले रहा हूँ वो है कौशल यादव। इन्होंने पूछा है, सर क्या थनैला रोग वाली भैंस को मीठा सोडा खिला सकते हैं? यादव जी बिल्कुल खिला सकते हैं, आप खिलाइए, क्योंकि थनेला थनैला जो रोग होता है उसमें मीठे सोडा का फ़ायदा होता है। और कई बार जो अच्छे डॉक्टर होते हैं जिनको जानकारी होती है कि ये किस प्रकार से उसके पाचन तंत्र को पूरा करेक्ट करता है, एसिडोसिस से लड़ने में मदद करता है, जो एक फैक्टर होता है मैस्टाइटिस होने के लिए या थनैला रोग के लिए, तो उसको करेक्ट करने में मदद करता है। तो आप बिल्कुल थनैला वाली भैंस में इसको उपयोग कर सकते हैं। सौ ग्राम तक आप उसको आसानी से आप उसके राशन में उपयोग कीजिए, आपको थनैला रोग में भी फ़ायदा होगा। उसके बाद हैं दीपू कुमार, इन्होंने बोला है सर एचएफ गाय के दूध से कैंसर जैसी समस्या होती है क्या? दीपू कुमार जी, आ, ऐसी कोई साइंटिफिक रिपोर्ट नहीं है कि किसी पर्टिकुलर ब्रीड के आ, मिल्क से आ, कैंसर होता हो या इस प्रकार की कोई समस्या हो। मैंने बहुत सारे रिसर्च पेपर पढ़े हैं और आप याद रखिए दूध ब्रीड के हिसाब से दूध का कंपोजिशन चेंज होता है, उसमें फैट है, फैट है, एस एन एफ है, ये ऊपर नीचे हो सकता है, लेकिन ऐसी कोई समस्या मैंने अभी तक नहीं पढ़ी है। क्योंकि आप देखेंगे अगर ऐसा होता तो एच एफ कई कंट्रीज़ में, डेनमार्क, यूएसए, कनाडा, आप देखेंगे तो वहाँ पे एचएफ बहुत बड़ी मात्रा में है और उसका बहुत दूध उसका उपयोग होता है। तो इस प्रकार की मैंने पर्टिकुलर ब्रीड से रिलेटेड मैंने ये कैंसर की समस्या या दूसरी समस्या मैंने नहीं सुनी है। हाँ, अभी जैसे बात आती है अफ्लाटॉक्सिन की, अगर फीड में कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो पशु को नुकसान करती हैं वो डेफिनेटली मिल्क में भी आती हैं, तो वो डिपेंड करता है, वो किसी भी ब्रीड के साथ बराबर के चांसेस होते हैं लगभग। और तो इस प्रकार की कोई समस्या नहीं है, आप एचएफ का दूध बेफिक्र होकर उपयोग करिए, वो बिल्कुल सुरक्षित है, टेस्टेड होता है स्पेशली आज आजकल तो बहुत सारे उसके टेस्ट भी होते हैं। तो इस प्रकार की समस्या मेरे ख्याल से तो अभी तक ऐसा कोई एचएफ के दूध में प्रॉब्लम कहीं भी रिपोर्टेड नहीं है।
उसके बाद ये जो प्रश्न है ये एक्चुअली दो लोगों के सेम प्रश्न हैं। इन्होंने नीतीश कुमार जी और शिव शिव, इन्होंने क्वेश्चन पूछा है, सर बच्चा देने के बाद क्या खिलाएं, डे वन से बताएं। तो मैं पहले तो आपको बता दूं कि आपने जो प्रश्न पूछा है वो बहुत ही अच्छा प्रश्न है, क्योंकि इस पीरियड में जब गाय बच्चा देती है उसके बाद उस पर बहुत ज़्यादा प्रेशर होता है। पहले तो जो उसके शरीर में जो कुछ भी जो स्ट्रेस आया है, जो टूट फूट हुई है बच्चेदानी में, उसको रिपेयर करना है। साथ में उसको बहुत सारी ऊर्जा की आवश्यकता होती है। उसके जो बच्चेदानी से जो भी गंदा या जो मैला जो बाहर निकालना है, उसको जेर बाहर करनी है। उसके बाद ढेर सारा उसको दूध देना है। दूध में ढेर सारे पोषक तत्व होंगे, तो बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, क्योंकि अगर आपने ज़रा सी भी लापरवाही की तो जर अटक सकती है, मिल्क फीवर हो सकता है। तो आपका जो प्रश्न है वाकई बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। तो सुनिए मेरी बात को, डे वन से आप एक दलिया बनाइए, एक मैजिक दलिया, जिसको आप तीन से चार दिन आप उपयोग कर उसको खिला सकते हैं। आपको रोज़ पकाना है, फ्रेश पकाना है, और उस दलिए में आप जो वीट ब्रान होता है, गेहूं का चोकर जिसे बोलते हैं, आप वो एक से डेढ़ किलो उसका उपयोग करिए। एक से डेढ़ किलो आप अनाज ले लीजिए, बाजरा है या मक्का है, उसका उसका दलिया उपयोग करिए, और इसको आधा किलो गुड़ उसमें ऐड कर दीजिए, साथ में नमक उसमें ऐड कर दीजिए पचास से सौ ग्राम तक, और उसके साथ साथ उसमें मिनरल मिक्सचर भी आप सौ ग्राम उपयोग करिए, और इसको उबाल कर उसको दो तीन बार में पशु को दीजिए, ताकि उसका अच्छा इसके साथ और तीन चीज़ें और ऐड कर दीजिए आप उसमें उसमें अजवाइन ऐड करिए, उसमें मेथी और साथ में अदरक उसमें उपयोग करिए, ताकि ये सारा चीज जो मिक्स मैंने बताया है इसमें एनर्जी होगी बहुत ज़्यादा, उसको तत्काल आवश्यकता होती है ऊर्जा की, वो होगी, मिनरल्स होंगे, और साथ में जो मैंने अजवाइन और अदरक और मेथी बताई है उसमें ईस्ट्रोजेनिक प्रॉपर्टी होती है, जिसके कारण उसकी बच्चादानी साफ होने में बहुत ज़्यादा उसको मदद मिलेगी। और इसको आप एक बार जो सुबह जैसे आपने गर्म किया या बॉयल करके ये सब बना लिया, उसके बाद उसको दो तीन बार में उपयोग करिए। साथ में हरा चारा आप बहुत ही अच्छा जो उस, उसमें सुपाच्य हो, आसानी से डाइजेस्ट होने वाला हो, और जो भरपूर फ्रेश वाटर उसको उपलब्ध कराइए। उसके बाद क्या होगा, दो तीन दिन बाद से आप उसको जो आहार है, जो पशु आहार, कई लोग पंद्रह दिन तक बोलते हैं कि नहीं सर अभी वो गर्मी करेगा, कोई गर्मी नहीं करेगा, आप पशु आहार का उपयोग कीजिए साथ में। और साथ में मैं हमेशा बताता हूँ, जैसे जैसे पशु आहार बढ़ाते जाएंगे वैसे वैसे आप बफर का उपयोग करना स्टार्ट करिए। बफर मैंने अभी पहले बताया है कि ये क्या होते हैं। उसके साथ आप उसमें कैल्शियम का उपयोग करिए, नमक का उपयोग करिए और मिनरल मिक्सचर का उपयोग करिए। ये आप चलने दीजिए जब, क्योंकि अचानक से उसका दूध बढ़ना स्टार्ट होगा और ये धीरे धीरे बढ़ाइएगा आप, क्योंकि एकदम से अगर बढ़ाएंगे तो हो सकता है एसिड एसिडोसिस डेवलप हो। तो आप उसको धीरे धीरे ये बढ़ाते जाइए।
आधा किलो आधा किलो डेली डेली आप इंक्रीमेंटल उसमें जाएंगे और ग्रेजुअली आप बढ़ाते जाएंगे ताकि उसको समस्या ना हो और जो दूध का उत्पादन हो रहा है ज़्यादा से ज़्यादा उसके लिए जो पोषक तत्वों की आवश्यकता हो वो उसकी पूर्ति करता रहे। तो ये बात मैं फिर बोल रहा हूँ, जब भी आप फीड बढ़ाते हैं जनने के बाद उसका गोबर ज़रूर चेक करिए कि गोबर नॉर्मल है या नहीं। अगर वो पतला होता है या कुछ भी उसमें आपको एबनॉर्मेलिटी दिखती है तो तुरंत आइए और फीड जो आप आहार उसको दे रहे हैं उसमें फिर से करेक्शन कीजिए। या तो उसमें फाइबर बढ़ाना होगा या फिर उसको बफर देना होगा या फीड की आपको एडजस्टमेंट करना होगा। तो उसके लिए आप अपने जो वेटनेरियन से बात करते रहिए या एनिमल न्यूट्रिशनिस्ट जो होते हैं उनसे आप पूछ कर उसकी डाइट को मॉडिफाई कीजिए और ये चलने दीजिए आप, क्योंकि अगले 20-25 दिन बाद जब वो पीक पे पहुंचेगा तो उस टाइम समस्या ना हो और वहाँ जाके आप रुक जाइए। मैं फिर से मैं बार-बार फार्मूला बताता हूँ कि 400 ग्राम प्रति लीटर दूध के उत्पादन पे आपको पशु आहार देना है और आ, उसको एक किलोग्राम से डेढ़ किलोग्राम उसके शरीर के रख रखाव पर देना है। उससे ज़्यादा क्वांटिटी आप मत बढ़ाइएगा क्योंकि आप बहुत ज़्यादा उपयोग करेंगे तो उसको एसिडोसिस होने की समस्या आ सकती है। बहुत ज़्यादा केयरफुल रहिए और इस पीरियड को वॉच करते रहिए। कैल्शियम भी ऐड कर सकते हैं आप इस पीरियड में, कैल्शियम भी आपको उपयोग करना है। और मैं हमेशा बोलता हूँ कैल्शियम का उपयोग करिए तो कोशिश करिए ड्राई कैल्शियम या तो डीसीपी के माध्यम से दीजिए। डीसीपी और कैल्साइट पाउडर को मिक्स करके आप उपयोग कर सकते हैं ताकि उसमें कैल्शियम की कमी ना हो। और ये आप डे वन से शुरू कर सकते हैं कैल्शियम। अब जनने के बाद, जनने के पहले क्या करना है, मैंने बहुत सारे वीडियो बनाए हैं, मुझे उम्मीद है आपको ज़रूर से फ़ायदा होगा। वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा, ढेर सारे प्रश्न हैं, मैं अगले वीडियोस में जो आने वाले वीडियोस हैं उनमें इनको कवर करूंगा। बने रहिए यूं ही साथ, सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए और इस वीडियो को शेयर करिए। जय हिंद।